कानपुर में जिला अधिकारी आवास के नजदीक बने ओफिसस कैमपस में जिस महिला का शव दफनाया गया था ये वही स्थान है और जिस तरीके से पुलिस इस पूरे मामले में अपनी पीट को थपथपाती हुई नजर आ रही है पुलिस को अपनी नजर में ये गुड़ व से जिस बयान को दिया गया है और घटना का जिस तरीके से अनावरण करने का पुलिस दावा कर रही है वो कहीं न कहीं अन्सुल जी पहली की तरीके से नजर आ रहा है ये वही गेठ है जिसके अंदर से महिला का शव बरामद हुआ था जमीन में महिला का शव करीब 8 से 10 यहराई में गड़ा हुआ था फिल्हाल पुलिस ने इस बात का दावा किया है कि आरोपी जिम ट्रेनर जिस महिला की हत्याकर उसके शव को अपनी निजी कार यानि की आईटेन कार में लेकर आया हुआ था वो इसी राख्ते से इसी गेट के माध्यम से अंदर पहुंचा था ल इसीबल नेक डाई से दिखाई नहीं देगा कि अंदर डेट बोडी रखे और जो साइब की सीड़ी उसमें कोई बैठा हुआ नहीं था इसके अलावा तो हम लोगों को यह संभावना थी कि हो सकता है कि यह महिला को लेकर कहीं चला गया हो इसकी संभावना कोई भी होगा प इसको पार्ट नहीं कह सकते हैं वह उस लोकैलिटी का पार्ट जो और जो गाडी जा सकती है वह लोकैलेटी से जा सकती है डि.्य. захोईरी जो है वह यूबी अपर 1 6 2 ए मैं जा को रमति इतान तर्व द्र ट्रांसपोर्ट भी हुआ है दरासल यह जो gate आप देख रहे हैं यह बिल्कुल जिलादिकारी आवास से लगा हुआ यह campus है और इसकी अगर हम चोड़ाई की बात करें इस gate की चोड़ाई की बात करें तो करीब 6,6 inch जो car की चोड़ाई होती है वो 6,6 inch होती है और इस gate की जो चोड़ाई है वो 65 inch है यानि की एक इंच का अंतर है एक इंच ये gate छोटा है और जिस कार में शव को लाकर यहां दफ्राने का दावा कर रही है कानपूर पुलिस वो कहीं ना कहीं जूटा साबित हो रहा है क्योंकि एक इंच छोटे gate में एक इंच बड़ी कार कैसे प्रवेश कर सकती है करते कि इस समय संभाने between कैम 54 में 5 संभाएव का सब्सक्राइब कर रहा और बाद में और गड़ा खोधा हो बरंतु यह बहुद देखने के उसम ciri घृड़ तक खोधा गया था और आठ से दस फिट की उसकी गहराई थी क्योंकि चार फिट तक गड़ा खोदा गया तो उस समय बॉडी में स्मेल नहीं आ रही थी जब नीचे हम लोगों ने गड़ा खोदा है तो बॉडी की अपनी बात चुपा रहा हो इसकी भी संभावना उसका पहले से पहले से अभी देखिये यह हम जो है वह इन्वेस्टिकेशन में लेकर आएंगे और इसको अभी इत्वाक नहीं है अभी इसको प्लाणिंग में लेकर आएंगे ते उसके भी फूटेज हमने चेक किये थे उसका फिलाल पुलिस अब अपनी ही गुत्थी में उलस्ती हुई दिखाई दे रही है वो भले ही तमाम दावे करें लेकिन कहीं न कहीं हकीकत कुछ और है इस मामले में अभी कई की राज खुलनें बाकी है क्योंकि कानपुर पुलिस लगातार दावा कर रही है तो वहीं इस पूरे मामले का खुलासा करने वाली टीम को एक लाख रुपए का इनाम भी देने का ऐलान कर चुकी है लेकिन अपने मिया मुह मिठू होना यह कहीं न कहीं पुलिस को भारी आपकी